हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना आपने और एंड तक देखना है। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखेंगे तो बहुत सारे फ़ायदे बताऊंगा इस टिप्स और ट्रिक्स और सेटिंग्स के। ओके दोस्तों, तो इसको एंड तक देखना है आपने। ओके दोस्तों, इनकेस वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी ये वीडियो। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट, बिना टाइम को ज़ाया करें। ओके दोस्तों, तो दोस्तों बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं आपके android में जो आपको पता नहीं होती हैं। आपको क्या, हमको क्या, किसी को पता नहीं होती हैं। तो इनसे रिलेटेड बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं जो आपको पता नहीं होती हैं। ओके दोस्तों, कुछ सेटिंग्स होती हैं जिनको बोलते हैं बटन शॉर्टकट, जिनको आप यूज़ नहीं करते हैं। आप तो क्या दोस्तों इसके बारे में पता था मुझे, लेकिन मैं यूज़ नहीं करता, लेकिन अब मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ। ओके दोस्तों, ये सेटिंग आपको आपकी सेट, फ़ोन की सेटिंग में मिल जाएंगी। आप जाइएगा फ़ोन की सेटिंग में और सर्च कर सकते हैं बटन shortcuts के नेम से। मेरे में ये एडिशनल सेटिंग के अंदर मिल जाती हैं बटन शॉर्टकट के नाम से। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारी सेटिंग ऐसी मिलेंगी जो कि आप यूज़ कर सकते हैं पर यूज़ नहीं करते। ओके दोस्तों, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग कुछ बनी हुई आती है। ओके दोस्तों, और उनको आप यूज़ करते हैं और आप सोचते हैं कि ये इन्होंने android या फिर मोबाइल वालों ने खुद प्रोवाइड किया है, जबकि ऐसा नहीं है। वो बहुत सारी सेटिंग्स आपको प्रोवाइड कराते हैं, आपको यूज़ करना नहीं आता। अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कैसे यूज़ करेंगे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए बटन shortcuts पे जैसे ही आएंगे आप सर्च कर लीजिएगा सेटिंग में जाके बटन shortcuts कहाँ हैं। ओके दोस्तों, तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ लॉन्च कैमरा में आ जाना है। लॉन्च कैमरे में जैसे ही आ जाएंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। ओके दोस्तों, सेटिंग यानी कि इनकेस आपको कैमरा अपना लॉन्च करना है तो आप किस तरीके से लॉन्च कर सकते हैं शॉर्टकट तरीके से। यहाँ पे तरीके दे रखे हैं जैसे कि double press plus power button, double press the power button, power button को डबल टैप करेंगे तो आपका कैमरा खुल जाएगा। लॉन्ग प्रेस करेंगे होम बटन को तो आपका खुल जाएगा लॉन्च कैमरा, यानी कैमरा लॉन्च हो जाएगा। मेन्यू बटन पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो इस तरीके से। अब मैं आपको एक काम करता हूँ, मैं एक इसका डेमो दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, लॉन्ग प्रेस करके देखते हैं कैमरे पे और देखते हैं क्या होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए। तो देखा दोस्तों आपने, जैसे ही हमने लॉन्ग प्रेस किया ये काम करने लग गया। चलिए इसे नन कर देते हैं। और ये सारी सेटिंग इस तरीके से आप लॉन्च कैमरा के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये बात हुई सिर्फ लॉन्च कैमरा की, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग है जो आप यूज़ कर सकते हैं। टेक ए स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट से रिलेटेड मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आप सिर्फ अपने पावर बटन और मेन्यू बटन को दबाकर ही स्क्रीनशॉट नहीं, अपनी थ्री फिंगर्स को दबाकर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ये सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। स्लाइड थ्री फिंगर जैसा कि यहाँ पे स्क्रीन पे दे रखा है और आप स्क्रीनशॉट ले पाएंगे।
इसके अलावा long press the home button, home button को लंबा प्रेस करेंगे तो भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप यहाँ पे क्लिक करके इसे ऑन कर देते हैं। Long press the menu button, long press the back button, इस तरीके से इन सेटिंग्स को आप कर सकते हैं जैसा आपको उचित लगे। ओके दोस्तों, काफ़ी कूल है ये, इन्हें आप कर सकते हैं यूज़। ओके दोस्तों, इसके अलावा और क्या क्या है, लॉन्च गूगल असिस्टेंट, ये तो आप ऑब्वियसली बात है यूज़ करते ही होंगे। गूगल असिस्टेंट आप यूज़ करते होंगे, जैसे ही लॉन्ग प्रेस करते हैं होम बटन पे आपको खुल जाता है। वो सेटिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। इनकेस आपको मेन्यू बटन पे क्लिक करके करना है तो आप मेन्यू बटन पे क्लिक करके कर सकते हैं, और बैक बटन पे करना है तो भी कर सकते हैं। पावर प्लस होम बटन इस तरीके से, power plus menu, power plus back, या फिर इसे नन करना चाहते हैं तो इसे भी आप नन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, turn off screen, turn off screen के लिए आप क्या करते हैं, आप छोड़ देते हैं या फिर मैंने जैसे कि नन कर रखा है। Long press the home button, home button को आप लॉन्ग प्रेस कर सकते हैं या मेन्यू बटन को लॉन्ग प्रेस कर सकते हैं या बैक बटन को, आपकी स्क्रीन हो जाएगी बंद। कूल है काफ़ी। अगर इनकेस आपका पावर बटन ख़राब हो चुका है और आपके पास कोई सॉल्यूशन नहीं है आपकी स्क्रीन बंद करने का, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और भी बहुत सारी सेटिंग जैसे टर्न ऑन टॉर्च, टॉर्च के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्लोज, क्लोज करंट ऐप के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्प्लिट स्क्रीन के लिए अगर स्क्रीन को स्प्लिट करना हो, ओके दोस्तों, तो उसके लिए आप कर सकते हैं। काफ़ी कूल है ये दोस्तों, इनको आप यूज़ करके ज़रूर देखिए। मेन्यू के लिए इन्होंने प्रोवाइड किया हुआ है, लॉन्ग प्रेस करना मेन्यू बटन को और आपका यहाँ पे इस तरीके से ये खुल जाते हैं। ओके दोस्तों, कूल है। लेकिन दोस्तों इन सब की एक ख़ास चीज़ मैं बता देता हूँ, अगर आप जो सोचें कि दो चीज़ें एक साथ आप कर सकते हो तो नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पे लॉन्च कैमरा है और आप चाहे long press the home button पे, आप long press the home button पे आपका लॉन्च कैमरा खुल जाए, और वहीं पे दूसरी सेटिंग पे आके आप यहाँ पे जाके long press the home button पे क्लिक करें तो ये आपको मना कर देगा, आपको बोलेगा one setting is already decided. Okay दोस्तों, तो आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ये सेटिंग यहाँ पे अवेलेबल है। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इन सबको यूज़ कर सकते हैं। और भी ऑप्शन है जैसे कि मेन्यू में जाके शो रिसेंट ऐप ट्रे किस तरीके से, या फिर शो मेन्यू, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। नेविगेशन बटन की सेटिंग्स है। ओके दोस्तों, नेविगेशन बटन ऑटोमेटिकली डिसेबल करना है तो उसके लिए भी यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है। ओके दोस्तों, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा press, press and hold the power button point five second to turn on the Google Assistant. Google Assistant के लिए एक अलग से सेटिंग दे रखी है, press and hold the power button. Okay दोस्तों, just for point five second and it will open your Google Assistant. Okay दोस्तों, तो दोस्तों इस तरीके से इस सेटिंग्स को आप यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ समझ में आया होगा आपको किस तरीके से shortcuts यूज़ कर सकते हैं। इनके समझ में नहीं आया तो हमें कमेंट करके बताइएगा, हम कुछ और तरीके से आपको बताने की कोशिश करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।